दोस्तों दुस्त आदमी की एक खासियत होती है कि अगर वो एक हाथ से देता भी है तो दूसरे हाथ से च्छिम लेता है उसकी देने की आज़त नहीं होती है यही आपको देखने को मिलेगा बाइदन बबा के साथ कल ही भाई सब खबर आई कि भारत और अमेरिका के बीच लग यह कहा जा रहा है लेकिंग जो कणपरम है हो आप सामने यह विइन रहे है जो की कैशल हो गई है दो डिर काम तर ना साल 2018 से तक के लिए ये डील हुई थी दो कंपनियों के बीच में बारती ये कंपनी टी और अमेरिकन कंपनी ट्रांस अमेरिका के बीचे लेकिन ये बीच में ही तोड़ दी गई साल 2023 में जो बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट है वाई साथ जो की कैंसल हो गया है और यह जो डील का कैंसलेशन है वो ना सर्फ प्लकि पूरे आईटी सेक्टर के लिए एक बुरी खबर है इंडियन आईटी सेक्टर आपको जानकारी होगी बड़े पेमाने पर करता है और अमेरका हमारे लिए बड़ा अने असक्व किया है उसके हिसाब से ऐसा लगता है कि ट्रांस अमेरिकाने डिसिजिएन लिया है कि जो काम पहले तीश्यस को हमने दिया था अब वो काम हम अपने देश में खुद करेंगे तो इन्हों और समझने पर किसी भी टेखनोलोगी लीडर्शिप होती है वो इसकार के चेंज लाती रहती है कि सहाव इस काम को आउट्सोर्स कर दो अब आउट्सोर्सिंग बंद करनी है हम जो है इन हाउस करेंगे इन हाउस करने का डिसीजिजन लिया है खुद करेंगे काम उम्मीर यह है कि TCS से बहतर कर लेंगे यहीं तो हमें आपति है आप TCS से अच्छे से कैसे कर लोगे अगर आप अपने देश में करोगे तो कॉस्ट आप बढ़ जाएगी क्वालिटी अपने आप गिर जाएगी कारण यह है कि आप कॉस्ट तो देनी सकते अगर कॉस्ट देने की हिम्मत हो तो आप को स्ट बचाने के चक्कर में आप अपने देश के एरे गेरे लोगों को हार कर लोगे और आपकी क्वालेटी भी गिर जाएगी तो ट्रांस-अमेरिका को भी नुक्सान है पहुंद मान गए लेकिन ट्रांस-अमेरिका को भी आज नहीं तो कल इनके दिमागती बत्ती दे लेगी और यह काम लोट के आना भारती ही है थोड़ा सा समय लग सकता है लेकिन हाल फिलाल यह भारत और अमेरिका के संबंद्द सुभर रहे हैं उसके लिए एक नेगेटिव डवलाप्मेंट है और साथ में अमेरिका में जो मंदी की आसंका है वो और भी ज्यादा हो जाती है क्योंकि मंदी होती है तो कंपनिया आपना खर्चा कम करने का प्रयास करती है आई टी प्रोजेक्ट पर कैची चलाती है तो इस प्रकार अमेरिका से यह बुई ख़वर आ रहे हैं जो हमारी इंडेस्ट्री हमारे मार्केट ग्लोबल मार्केट के लिए भी नेगेटिव होगी नकारात्मा होगी सबको इसका खाम्यादा बहुतना पड़ेगा पक्के से